एक रोज शाम के वक्त हिना अपनी मा के साथ बैठी हुई होती है तभी वो अपने फोन में अपनी मा को एक लड़की की फोटो दिखाते हुए कहती है मा ये देखो ये लड़की कितनी मौडन एंट टॉल है ये मेरे भाया के साथ एकदम फिट बैठेगी तभी उस घर की बड़ी बहु मानसी वहां आती है चले मा जी हिना दीदी खाना लग गया है बहु यहां तो आ ये देख हम तेरे देवर के लिए रिष्टा.com की साइट पे लड़की ढूंड रहे है जो कि सुन्दर होने के साथ साथ अमेर भी है अब तेरे गरीब माई के वालों ने देखेच के नाम पर एक दो चीज पकड़ा दी बस इसलिए अब मैं अपनी छोटी बहु अमीर खानदान की लाऊंगी जो कि भर भर कर देख लाए हां वो अपनी बड़ी बहु को ताने दे ही रहे थी मैं नहीं मानती इस शादी को हाथ तो किसे फर्क पड़ता है आपके मानने या ना मानने से वैसे भी वो कहावत तो आपने सुनी ही होगी कि जब मिया बीबी राजी तो क्या करेगा काजी मैं जानती हूँ जरूर इस डायन ने ही तुझे भरकाया होगा मैं इस डायन को हरगिज अपनी बहु नहीं मानूगी भले ही आप ना मानो लेकिन लीगली तोर पर मैं ही तो हूँ आपकी बहु इसलिए अब जल्दी से जाए और आर्ती की थाली लाकर मेरा ग्री प्रवेश कीजे सास बेमन से अपनी नई बहु का स्वागत करती है जूली हितांश के साथ अपने कमरे में चली जाती है हे राम, मा अपनी इस नई चैल चबिली के तेवर देखे इसके तो रंगधांगी अलाग है, बड़ा ही घमन्ड है इसमें तु चिंता मत कर बेटी, कल इसका ससुराल में पहला दिन है तुम देखना अगर मैंने भी इसका घमन चूर चूर नहीं किया तो अगले दिन सुभा हितांश की पिता यानी जूली के ससुर अपनी पत्नी से कहते है इमला देखो तो, सुभा के दस बजने को है और ये नई बहू अभी तक अपने कमरे में सोई पड़ी है और आज इसका रसोई में पहला दिन है और ये अभी तक अपने कमरे में है तुम रुको जी, अभी मैं इसकी ख़बर लेती हूँ नई बहू, अरियो नई बहू कुछ दिर बाद जूली वहां आती है क्या बात है ममी जी क्यों सुभा सुभा इस घर को मच्छी बजार बना कर रखा है थोटी बहू, ये क्या तरीका है अपनी सास से बात करने का हितांश, हितांश, जरा बहरा न तो अब क्या हुआ जूली डालिंग तुम चुप चाप से अपने बाप को समझा लो कि वो मुझसे तमीज में रहकर बात क्या करे पिताजी आपने सुना जूली ने क्या का नालायक, इस दिन के लिए पैदा किया है क्या तुझे कि तु अपनी बीबी का जोरू का गुलाम बन जाए बस आप से ही सीखा है पिताजी जूली की सास खाने की लिस्ट नई बहु के हाथ में देती है और कहती है ये ले, ये तेरी पहली रसोई की लिस्ट है आज तुझे ये सब खाना हम सब के लिए बनाना है और हाँ, उसके बाद किचिन की साफ सफाई भी कर देना से अब आप लोगों की जिन्दगी बदलने वाली है तो मेरी प्यारी ननत जी पहले तो आप इस घर की साफ सफाई करोगी और सासुमा, आप बनाएंगी खाना और वो भी मेरी पसंद का मैं ये सब नहीं करूँगी समझी दिवरानी जी, ये सब क्या कह रहे हैं आप हम इस घर की बहू हैं और ससुराल वालों का खयाल रखना हमारा फर्ज है जे ठानी जी, इन जैसे फर्जी लोगों के लिए काही का फर्ज इनके साथ तो यही होना चाहिए बड़ी जुबान चलती है तेरी, मैं तो तुझे छट से धका ही दे दूँगी फिर तु भूतनी बन कर भटकती रहना और ये हो गई आपकी कही बातों की सारी रिकॉर्डिंग अब अगर सासो मा, आप लोगों ने मेरी बात नहीं मानी न तो मैं पुलिस टेशन जाकर आप लोगों के खिलाव दहे जुद पीडन के साथ ही जान से मारने की धमकी के जुर्म में सब को जेल में बंद करवा दूँगी इसलिए जो मैं कहती हूँ वैसा ही करो चुपचाप से नहीं नहीं बहू, ऐसा कुछ मत करना तुम जो कहोगी हम वो करेंगे इसके बार जुली उन सब को काम पर लगा देती है ननत जी, जरा जल्दी हाथ चलाए नहीं तो नहीं नहीं मेरी प्यारी भावी, भावी मैं करती हूँ न आप आराम से बैटो सोफे पर और किसी चीज की जरुरत हो तो कहना साजुमा, खाना बना या नहीं? अब हमें कल तक का वेट करना होगा क्या? बस बहुरानी तयार है ठक हार कर ननत सफाई करके वहीं फर्ष पर ही लेट जाती है जिसे देख जूली कहती है अब यहां क्यों रायती की तरह फैल गई? जा उठो और मेरे कपड़े पड़े, उन्हें धो कर आओ तुम रहने तो ही ना, देवरानी जी कपड़े मैं धो देती हूँ नई, कोई जरुरत नहीं मैंने कहा ना, आज आपका छुट्टी का दिन है, आप कुछ नहीं करेंगी उधर सास पसीने से तरबतर होकर रसोई से बाहर आती है और सब के लिए खाना लगाती है उफ, ये कोई खाना है, इसके तो शकल देखकर ये खाने का मन नहीं कर रहा ले जाओ, ये खाना मुझे नहीं खाना मैं अभी अपने ले कुछ बाहर से ओर्डर कर रहे हूँ लेकिन बहू, मैंने इतनी मेहनत से बनाय है पूरे दो घंटे लगे हैं, मुझे रसोई में खड़े हुए तो, मैं क्या करूँ आप ससुर जी, ये खाना ले जाकर बाहर कुत्तों को डालाना और आपको जो मैंने सब्जी लाने का काम दिया था, क्या वो आपने कर दिया? हाँ बहू, मैं बाजार से सब्जियां ले आया हूँ अच्छा लिसन, शाम को मैंने घर पर पाजामा पार्टी और्गनाईस की है तो अब आप तीनों जाओ और जल्दी से जाकर शाम के खाने की तैयारी करो इसके बाद वो तीनों किचन में जाते हैं हिना रोते हुए अपनी मा से कहती है मा, यह नहीं भाबी हमारे साथ ऐसा क्यों कर रही है बड़ी भाबी ने तो कभी हमारे साथ ऐसा नहीं किया हमारा किया हमारे सामने आ रहा है बेटी हमने जो बड़ी बहु के साथ किया है उसी की सजा हमें मिल रही है तभी जूली हितांश और मांसी भी वहां आ जाते हैं शालो सासुमा आपको अपने किये का हिसास तो हुआ और मेरी सहली की कीमत भी पता चली हाँ सासुमा मांसी मेरी सहली है क्या ये सच है बड़ी बहू हाँ सासुमा ये मेरी बचपन की सहली है और आगे की पढ़ाई के लिए विदेश चली गई थी जब इंडिया आई तो ये हिताइश से मिली और इन दोनों को प्यार हो गया फिर जब हिताइश ने मुझे इस से मिलवाया तो पता चला कि ये मेरी बचपन की दोस्ट जूली है सॉरी माजी मैं आपके साथ ये सब करना तो नहीं चाहती थी लेकिन आपने जो मेरी सहिली के साथ किया उसी का बदला लेने के लिए मैंने ये सब किया बड़ी बहू हमें माफ करते तेरी तकलीफ को हम समझ ही नहीं पाए इसके बाद सब ने मानसी से माफी मांगी मांसी ने सब को माफ कर दिया और इस तरह नई बहु का ससुराल में पहले दिन का प्लान पूरा हो गया